एक साहुकार रहता था, साहुकार की ग्रस्ती धन धानी से भरी हुई थी, किन्तो वो निसंतान था, उसने कई जब तब किये, दयाधर्म के कान किये, संतान न हुई, जब वो आसपास के घरों में बच्चों की किलकारियां सुनता, तो मन मसोस कर रह जाता। साहुकार ने कई धर्मार्त के कार किये थे, स्वयम भी बड़े, सयम से रहा, ध्यान भजन किया, दान धर्म के कार्ज किये, अन्तते, विधी माता ने उसे एक पुत्र दिया और कहा, तुम्हारी विनती पर मैंने तुम्हें पुत्र दे दिया, ये पुत्र केवल 18 वर्ष तक जिवित रहेगा, जिस दिन इसकी आयू 18 वर्ष पून होगी, उसी दिन की आधी रात को इसकी मृत्यू हो जाएगी, सहुकार घबरा गया और बोला, ये आप क्या वर्दान दे रही है, ऐसा अनर्थ ना करें, मैंने जो कहना था, कह दिया, मेरा कहा टाला नहीं जा सकता, कह कर विधी माता अंतरध्यान हो गई, सहुकार ने ये बात पत्नी को बताई, पत्नी ने इतने में ही संतोष्टी जहिर की कि कम से कम 18 वर्ष तक तो पुत्र उसके साथ रहेगा, वे अप निसंतान तो नहीं कहे जाएंगे, सहुकार की पत्नी गर्बती हुई, और समयाने पर उसने एक सुन्दर बालक को जन्म दिया, एक मात्र और प्रिय पुत्र होने के कारण बालक का पालन पोशन बड़े अच्छे धंग से हुआ, 18 वर्ष तक होते होते वो भरा पूरा युवक दिखने लगा, सहुकारिन को उसके विवा की चिंता सताने लगी, सहुकार विवा क किछी की कन्या का भूरा भी नहीं किया जा सकता, कुछ समय बाद बहुका क्या होगा, सहुकार की किसी बात को सहुकारिन ने नहीं माना, अंतते उसने बेटे का विवा एक अच्छे घर की सुन्दर और सोशिर कन्या से कर दिया, विभा के बाद कुछ समय आनन से पीता, मन ही मन साहुकार को डल लगा रहा, साहुकार बहु को ज्यादा दिन माई के भेज देता, कुछ दिन अपने यहां रखता, जब 18 वर्ष पूरे होने में 3-4 महीने शेश रह गए, तो साहुकार ने बहु को माई के भेज दिया, माबाप उधास रहने लगे, एक दिन दिन बीतने पर वे और उधास हो जाते, जैसे जैसे दिन कटते गए, मा घबराई से रहने लगे, और बहु को बुलाने की जिद करने लगे, साहुकार कुछ दिन टालता रहा, जब ज्यादा हट किया, तो वो बहु को लाने चल दिया, बहु को भी अंतिम दिन आ गया था साहुकार का मन बैठ गया और वो एक जगे बैठ फुट फुट कर रोने लगा बहु किस समझ में नहीं आया ससुर क्यों रो रहे हैं वो बार बार पूछने लगी कि उन्हें क्या तकलीफ है क्या पीमारी है ससुर ने अंत में कहा बेटी तुम शैद मुझ पर विश्वास नहीं करोगी मैं सच सच बता दिना चाहता हूँ इतने दिन ये बात हमने तुम से छिपा कर रखी हम तुम्हारे गुनागार है पिताजी ऐसे क्या बात है आप निश संकोच कहिए मुझसे कहा नहीं जा रहा बेटी छिपा कर भी नहीं रख सकता तुम साहुकार पुने रोठा बस इतनी सी बात के लिए परिशान हो रहे है बहु ने कहा मैं तुझे इतनी कम उम्र में विध्वा कैसे देख सकता हूँ हमारे घर किसी चीज की कमी नहीं है पर विध्वा जीवन पिताजी आप चिंता न कीचिए मुझे जो चीज चाहिए वो लोटा थोड़ा अनाज और इक गाए ये चीजे तो घर पहुंचते ही ला दूंगा और कुछ चाहिए हो तो वो भी ले लेना शाम होने से पहले वे घर पहुंच गए साहुकार ने तुरंत सभी चीजे मगवा दी बहु ने सास के पैड छूकर आशिरवाद मागा और कहा कि रात मेरे कमरे में कोई ना आए अंधेरा होने पर बहु ने दर्वाजे पर दीपक जला कर रख दिया साहुकार का बेटा इन सब बातों से बेखवर आराम से सो गया रात के पहले पहर विधी माता के भेजे दो दूद दर्वाजे पर आए जो ही वे भीतर आने लगे दीपक ने उन्हें रोक दिया दीपक ने कहा यहां मेरा पहरा है कोई भी भी भीतर नहीं जा सकता यदि किसी ने नहीं मानी तो मैं चारो और आग लगा दूँगा इस आग में तुम लोग भी जल जाओगे दूद डर के मारे वापस चले गए विधी माता ने अब चार दूद भीतर आने लगे जलने उन्हें रोक लिया यदि किसी ने भी भीतर जाने की हिम्मत की तो मैं एकदम छिप जाओंगा और सभी लोग प्यास से मर जाएंगे जलने कहा चारो दूद वापस गए अब बहुने दर्वाजे में अनाज रख दिया विधी माता ने अब आठ इस तरह रातरी के चारो पहर बीत गए जब सभी दूद वापस आ गए तो विधी माता के क्रोध का ठिकाना न रहा उसने दूदों को खूब डाठ फटकार सुनाई और स्वयम उटकर साहुकार के घर पहुंची देहलीस लांग जैसे ही विधी माता भीतर आई बहुने जु स्वाहगिन रहने का आशिरवात दिया है इसके बिना में स्वाहगिन कैसे रहोंगी विधी माता को अब पता चला कि उससे क्या भूल हुई है साथ ही वो बहु की कोशलता पर प्रसन भी हुई विधी माता ने आशिरवात दिया तुम सदा स्वाहगिन रहोंगी ये कहकर वि की पत्नी ने जब सुभह बिए